देखिए फ्रेंड्स, मैं हूँ रेडी और आज मुझे जाना है करने थोड़ा पाड़ी शाड़ी, तो मिलूंगी छोटे से ब्रेक के बाद। मेरा लुक कैसा लग रहा है आप सभी को कमेंट करके ज़रूर बताना, और अगर आप सभी को पसंद आएगा तो मैं नेक्स्ट टाइम आप सभी के साथ गेट रेडी विथ मी भी ज़रूर शेयर करूँगी। Bye bye. तो फ्रेंड्स, मैं पहुंच चुकी हूँ पिंड बलूची में। तो ऊपर जाने से पहले सोचा कि अंकल थोड़ा अकेले बैठ के बोर हो रहे हो तो क्यों ना थोड़ा सा इनके साथ मस्ती कर लिया जाए। तो अंकल के साथ मस्ती करने के बाद बढ़ जाती हूँ आगे, तो पता चलता है कि हमारा जो रेस्टोरेंट है वो ना यहाँ के बिल्डिंग के सिक्स वाले फ्लोर पे है। तो मैं भी यहाँ पे फर्स्ट टाइम आई थी, तो सोचा कि चलो सीढ़ी से तो नहीं जा सकते, लिफ्ट से गई थी तो पहुँच चुकी हूँ। अब दिखाती हूँ आप सभी को अंदर का जो मनमोहक सुंदर सा नज़ारा था। गेट खोलते ही हम सभी का मन ना पूरा गदगदा गया था, क्योंकि अक्सर जब हम लोग कहीं घूमने जाते हैं तो पैसा तो उतना ही लगभग खर्च हो जाता है खाने पीने में, बट जो एक एम्बियंस अच्छा होता है उसका बात ही अलग होता है। और ये हमारे तरफ न्यू खुला है तो डेकोरेशन वगैरह सब कुछ बहुत ही सुंदर लगा मुझे यहाँ का। और अभी हम लोग थोड़ा सा स्टार्टिंग में अभी सीट नहीं मिला था तो फ़ोटो शूट वगैरह करा रहे थे, तो मैंने सोचा चलिए आप सभी को ये झरना और ये राउंड राउंड गो पता नहीं क्या है इसको आप सभी को दिखा देती हूँ थोड़ा पास से। इसकी वजह से ना वहाँ का नज़ारा काफ़ी ही सुंदर लग रहा था। और वो अंकल आंटी जो डांस कर रहे थे ना, उनका भी मुझे मस्त सीन लग रहा था। मैंने बाद में उनके साथ फ़ोटो खिंचाया था। तो अभी हमें हमारा टेबल मिल चुका है, तो यहाँ पे मैं मेन्यू डिसाइड कर रही थी। और एक्चुअली ना पहली बार ऐसा हुआ है कि हम लोग कहीं जाके मेन्यू सच में डिसाइड कर रहे हैं। और ये रहा पिंड बलूची का मेन्यू। इसमें बहुत सारे ना एक्सपेंसिव और जो होता है ना सुंदर सुंदर से डिश थे, बट मैं रिस्क नहीं लेना चाहती थी, तो हमने यहाँ पर फूड ऑर्डर कर लिया था। और ये देखो कितना प्यारा सा लाइट लगाया हुआ था। तो आवर फूड is here. तो हमने ऑर्डर किया था चिकन टिक्का मसाला, पनीर लबाबदार और उसके साथ बटर नान, और कॉम्प्लीमेंट्री जो होता है ना अनियन, उसके साथ चटनी और अचार हमें कॉम्प्लीमेंट्री दी गई थी। तो फूड हमारा सर्व हो रहा था और मैंने ना थोड़ा सा अपना हाथ जो है यहाँ पे बर्न कर लिया था कैंडल से, और भैया ने मुझे यहाँ पे नान रोटी ना परोस दिया है। तो अभी मैं खा के बताती हूँ कैसा बना था खाना। मतलब बहुत ज़्यादा ही डिलीशियस फूड लगा। प्राइस वाइज अगर बात करें ना तो थोड़ा सा यहाँ पर कॉस्टली था, बट अगर पैसे लगे और खाना टेस्टी मिल जाए तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मैं बहुत ज़्यादा ही खुश हो गई थी यहाँ का खाना खाने के बाद। वैसे अब नेक्स्ट टाइम यहाँ कब आना होगा ये मैं बता तो नहीं सकती आपको, बट जब यहाँ आओ खाना टेस्टी मिले और इन्जॉयमेंट हो जाए तो उससे बढ़ के इंसान को और क्या ही चाहिए होता है।
तो खाना ख़त्म करने के बाद बिल पेमेंट करने की बारी आई थी, बट मैंने थोड़ा सा यहाँ पे ठुमका लगाया था। जी हाँ, बिना म्यूजिक का ठुमका था ये, बैकग्राउंड में सॉन्ग चल रहा था। और ये अंकल आंटी के साथ इंजॉय करने के बाद अभी हम लोग यहाँ से लीव कर रहे थे, पेमेंट कर दिया था। और उसके बाद नीचे Reliance Trends था, तो मैंने जाके वहाँ पे कुर्ती वगैरह देखना स्टार्ट किया। तो प्राइस वाइज अगर बात करें ना, तो यहाँ के जो क्लोथिंग का सेक्शन था मुझे पसंद नहीं आ रहा था। और थोड़ा आगे जाने के बाद ना मुझे ये कुर्ती पसंद आया था। रियली में आप लोग बताना ये मेरे ऊपर कैसा लगेगा। कलर डिज़ाइन सब कुछ मुझे पसंद था, बट इसका कॉस्ट ना कपड़े के अकॉर्डिंग ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड था। तो मेरी बहन ने बोला कि देखो इसको लड़की उदास हो रही है। मैंने बोला कोई नहीं, दुर्गा पूजा में ले लेंगे। फिर मेरी बहन को ये ब्रासलेट पसंद आया था, बट उसके हाथ में ना ये छोटा पड़ गया था। कोई नहीं, हम लोग फिर नेक्स्ट टाइम कुछ ऐसा लेंगे उसके लिए ज़रूर। और ये ना एक दूसरी डिज़ाइन है जो कि भैया ने सजेस्ट किया था और फिर मुझे भी ये एक पसंद आया था। तो भैया ने बोला कि आपके हाथ में बहुत अच्छा लगेगा, बट मुझे बहुत ज़्यादा ही लूज हो रहा था। और अगर प्राइस वाइज देखें तो हाँ ठीक था ये। और इस बच्चे को देखो इतना बदमाश था, दो हज़ार का नकली नोट लेकर आया था और बोल रहा था कि अंकल अंकल मेरी मम्मी के लिए सोने का अंगूठी दे दो। और जब मैंने पूछा कि बेटा क्या बोल रहे हो, तो जाके अपने पापा के पीछे छुप के और शर्मा रहा था। सो यहाँ पर इतना सब इंजॉय करने के बाद बंद करने का टाइम हो गया था, तो हम लोग चले गए थे। खाना पीना तो खा ही लिया था, तो अब घर की तरफ जाने की बारी थी। लेकिन मैं बाहर गई हूँ और कुछ खाने के बाद आइसक्रीम नहीं खाऊँ, ऐसा हो सकता है क्या? तो फिर से मुझे सावरिया आ आ वाले अंकल नज़र आ गए थे और अंकल आज फिर से मेरा पोपट करने वाले थे। तो मैंने बोल दिया अंकल बस सिंपल सी कुल्फ़ी दे दो, मुझे नहीं चाहिए चॉकलेट या फिर कोई सी भी फ्लेवर वाली कुल्फ़ी। सो या मैंने कुल्फ़ी खाया और बहुत ज़्यादा ही मज़ा आया। तो अगर आपको भी आज की वीडियो देख के मज़ा आया हो तो प्लीज़ लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें।